मित्रों, आज के वीडियो में हम आपसे बात करने चल रहे हैं प्रसिद्ध रोमन सेनापति, महान राजनीतिज्ञ और इसके साथ साथ एक बहुत अच्छा सुधारक, बहुत अच्छा प्रशासक, बहुत अच्छा साहित्यकार रोमन तानाशाह जूलियस सीजर के बारे में। जूलियस सीजर रोमन साम्राज्य का वो तानाशाह शासक हुआ जिसने कि अपना करियर एक पुजारी के रूप में चालू किया। तो आज चलते हैं उस यात्रा पर, पुजारी से लेकर के एक तानाशाह शासक बनने और एक ऐसा सेनापति जिसने रोमन साम्राज्य यूरोप भी नहीं, यूरोप से बाहर अफ्रीका तक फैलाया। उसके सफलता की कहानी क्या थी, कैसे वो इतनी ऊंचाइयां प्राप्त कर सका, इसको विस्तार से देखेंगे। जूलियस सीजर का जन्म 100 बीसीई में सबूरा जो इटली में है वहां हुआ था। के पिता का नाम गायस जूलियस सीजर और मां का नाम ऑरेलिया था। गायस जूलियस सीजर और ये पिता था और मां थी ऑरेलिया। इसका जन्म एक ऐसे राजनीतिक परिवार से हुआ था जो रोमन साम्राज्य का शासक वंश था। गायस जो वंश है वो रोमन साम्राज्य का शासक वंश था, लेकिन 16 वर्ष की अवस्था में इसके पिता की मृत्यु हो गई। पिता इसका जो है, जब ये 16 वर्ष का था, 16 वर्ष की उम्र में पिता का निधन हो गया। चूंकि इसका संबंध राजनीतिक परिवार से था, तो एक राजनीतिक परिवार जिसका मुखिया था Lucius Cornelius Cinna, Lucius Cornelius Cinna, इसकी पुत्री से इसका विवाह हो गया। ल्यूसियस कॉर्नेलियस की डॉटर थी, उसका नाम था कार्नेलिया।
तो कार्नेलिया के साथ इसका विवाह सत्रह वर्ष की अवस्था में हो गया। ओके, तो इस प्रकार से जल्दी ही विवाह भी हो गया। लेकिन ल्यूसियस कार्नेलियस सिन्ना जो था वो चूंकि पहले वो सीनेट का एक प्रभावशाली व्यक्ति था और रोम में आपने देखा है हमारे पूर्व के वीडियो में मैंने आपको बता रखा है कि सीनेट वो संस्था होती थी जो रोम में शासन चलाने का काम करती थी। सीनेट के जो सदस्य होते थे वो जो निर्णय लेते थे उन निर्णयों को काउंसल लागू करता था। काउंसल का पद एक प्रकार से राष्ट्रपति के समकक्ष होता था। तो काउंसल जो था, काउंसल सीनेट काउंसिल की मदद करती थी और काउंसल एक वर्ष तक अपने पद पर रहता था। काउंसल का चुनाव एक वर्ष के लिए होता था। रोम में सीनेट बहुत शक्तिशाली थी। जो काउंसल होते थे वो सीनेट के साथ बहुत ही अच्छा तालमेल उनका होता था और काउंसल उन निर्णयों को लागू करता था जो सीनेट कहती थी। तो हुआ क्या, ल्यूसियस कार्नेलियस सिन्ना ने अपनी पुत्री का जब विवाह जूलियस सीजर के साथ कर दिया तो ये उसका दामाद हो गया। अब सीनेट की जो लड़ाई थी उसने जूलियस सीजर को प्रभावित किया। दूसरा जो अपोनेंट था उसका नाम था Lucius Cornelius Sulla. Lucius Cornelius Sulla का जो विवाद था वो था गायस मारियस, इससे था। अब यहां इसको ध्यान से समझिएगा। ल्यूसियस कार्नेलियस गायस मारियस को सपोर्ट करता था। एक प्रकार से कहा जाए तो जूलियस सीजर का जो फादर इन लॉ था वो मारियस को सपोर्ट कर रहा था और इस वजह से सुल्ला जो था वो किसके खिलाफ हो गया, जूलियस सीजर के।
क्योंकि ये सन इन लॉ था ल्यूसियस कॉर्नेलियस का, उसका दामाद था, तो इसलिए सुल्ला जो था वो जूलियस सीजर के विरोध में आ गया और विरोध इतना बढ़ा कि जूलियस सीजर को रोम छोड़ करके हटना पड़ा। जूलियस सीजर ने रोम की मिलिट्री ज्वाइन कर ली, इसने सेना में नौकरी कर ली और रोम से बाहर चला गया। रोम के सैनिक अभियान में सेना के साथ ये चला गया। अब सुल्ला रोम में था। धीरे धीरे रोम में सुल्ला का शासन चल रहा था। जूलियस सीजर अपने सैनिक अभियान में सफलता पर सफलता प्राप्त कर रहा था। जूलियस सीजर एक महान सेनापति सिद्ध हुआ और उसकी जो सफलताएं थी वो सफलताएं इतनी थी कि जूलियस सीजर रोम के महानतम सेनापतियों में से गिना जाने लगा। इधर परिस्थितियों में परिवर्तन हुआ। 78 बीसीई में जो सुल्ला था इसकी डेथ हो गई। 78 बीसी में सुल्ला की डेथ हो गई। तब मिस्र से सैनिक सफलता प्राप्त करके बहुत कीर्ति और यश प्राप्त करते हुए जूलियस सीजर जब वापस रोम आया तो उसका स्वागत एक नायक के रूप में किया गया। उसका विरोधी सुल्ला मर चुका था। जूलियस सीजर एक जननायक बन गया। उसने वापस रोम में अपना प्रभाव फिर से स्थापित करना चालू कर दिया। अब उसका कोई ऐसा विरोध था नहीं। जूलियस सीजर बहुत अच्छा वक्ता, बहुत अच्छा भाषण कला में माहिर व्यक्ति था। यह ज्ञान उसने अपने विद्यार्थी जीवन में ही सीख लिया था। उसने रोम के कानून की भी जानकारी प्राप्त कर ली थी। वो कहता था कि अनुभव जीवन में सब कुछ सिखाता है, जीवन को समझना है तो अनुभव से सब कुछ सिखा सकता है। इस विचार का था जूलियस सीजर। जब वो आया तो उसने सारी जो उठापटक थी उसको देख रखा था। उसके पास जीवन का एक बड़ा अनुभव था। अब जब वो रोम वापस लौटा तो उसने अपनी राजनीतिक स्थिति को मजबूत करने के लिए एक जो रोम का महान सेनापति के रूप में उसकी गणना होती थी, पोम्पियाई द ग्रेट, पॉम्पेई द ग्रेट, ये रोमन सेनापति था। इसके साथ और क्रेसियस, क्रेसियस ये दो बड़े व्यक्ति थे जो रोम की राजनीति में काफी दखल रखते थे, काफी महत्वपूर्ण स्थान पे थे। इन दोनों के साथ उसने दोस्ती कर ली। अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए ये दोनों उसने मित्र बना लिए। और यही नहीं, इन दोनों की मदद से इसने रोम की सीनेट में काउंसल चुने जाने के लिए अपनी पूरी व्यवस्था इस तरह स्थापित की कि 40 वर्ष की अवस्था में 59 बीसी में ये काउंसिल चुन लिया गया। यहां ध्यान रहे कि काउंसिल केवल एक वर्ष के लिए चुना जाता था। जब ये काउंसिल का पद इसने प्राप्त कर लिया तो अपनी स्थिति को और मजबूत करने के लिए इसकी जो पुत्री थी जूलिया, जूलिया कार्नेलिया से उत्पन्न थी, जो इसकी पहली पत्नी थी। तो जूलिया का विवाह इसने पॉम्पेई से कर दिया। अब पॉम्पेई इसका दामाद बन गया, वैवाहिक संबंध हो गए, संबंध और मजबूत हो गए। अपने संबंध को मजबूत करके, अपनी पुत्री का विवाह करके इसने रोम की राजनीति में वो पकड़ बना ली जो एक अटूट थी। 59 में काउंसिल बन गया और उसके बाद 58 में इसने यूरोप के विजय अभियान के लिए शुरुआत कर दी। रोमन सेना जिसके बहुत कुशल धनुर्धर और घुड़सवार सैनिक थे, 58 बीसीई में ये गाल प्रदेश का गवर्नर बन गया। गॉल जिसको आज हम फ्रांस कहते हैं, वहां का ये गवर्नर बन गया और इसके अंडर में चार सैनिक कमान थी, लगभग चालीस हजार सैनिक हुए। इन विशाल सैनिक सेना की संख्या के साथ इसने यूरोप के अभियान के लिए एक बड़ा अभियान आयोजित किया। यूरोप को जीतने की जो इसकी योजना थी वो चालीस हजार सैनिकों के साथ 58 में चालू हो गई और इसने पूरा फ्रांस, स्पेन, जर्मनी सहित दक्षिणी अफ्रीका और ब्रिटेन, इस सब को उसने जीता। ब्रिटेन का जो दक्षिणी क्षेत्र है उसको इसने अपने कब्जे में कर लिया। एशिया माइनर तक अगर हम कहें तो ब्रिटेन, स्पेन, फ्रांस सहित जर्मनी होते हुए एशिया माइनर तक का क्षेत्र इसके कब्जे में आ गया।
सैनिक सफलताएँ लगातार प्राप्त करता जा रहा था। अब जब जूलियस सीजर इस प्रकार सैनिक सफलताएँ प्राप्त करने लगा तो उसके विरोधी बहुत से लोग हो गए। स्वयं इसका जो दामाद था और साथी था पोम्पेई, वो स्वयं इसका विरोध करने लगा। उसने देखा कि जूलियस सीजर की ताकत बढ़ती जा रही है और इसको नियंत्रित करने की आवश्यकता है। पोम्पेई ने सीनेट में ऐसी परिस्थितियाँ पैदा कर दी कि सीनेट ने रोम के सेनापति के पद से इसको हटा दिया और इसको वापस बुलाया। पोम्पेई को सीनेट का संरक्षक घोषित कर दिया गया। जब यह समाचार मिला तो ये वापस चल पड़ा और जूलियस सीजर की सेनाओं ने आल्पस पर्वत को पार करके इटली में प्रवेश किया। सीनेट ने देखा कि रोम की सारी सेना जूलियस सीजर के नेतृत्व में है। सीनेट ने इसके साथ शांति वार्ता का प्रस्ताव भेजा, लेकिन इसने कोई शांति वार्ता नहीं की और यह घटना है 49 बीसी की। इसको सीजर का विद्रोह भी कहा जाता है। 49 बीसी में ये सेना सहित रोम में घुस गया और जो इसका विरोधी था पोम्पेई, इसको इसने पराजित किया। पोम्पेई अपनी जान बचा करके मिस्र की ओर भागा, लेकिन मिस्र में एक ऐसा शासक जिसने इसको सुरक्षा दी, उसी शासक ने इसका सर काट दिया। वो ऐसे शासक का पुत्र था जिसको कि कभी पोम्पेई ने जीवन दान दिया था, लेकिन उसी के बेटे ने शासक रहते हुए पोम्पेई का सिर काट करके जूलियस सीजर को सौंप दिया। जूलियस सीजर मिस्र तक इसके पीछे पीछे गया और मिस्र को भी उसने अपने अधिकार में कर लिया। 46 बीसी में वो मिस्र से सैनिक विजय करके वापस रोम लौटा। उस समय तक जूलियस सीजर केवल रोम का ही नहीं, दुनिया का सबसे महान सेनापति हो चुका था, दुनिया का सबसे शक्तिशाली व्यक्ति था। मिस्र में जो वहां की रानी थी क्लियोपेट्रा, उसके साथ भी इसके संबंध मजबूत हो चुके थे। केवल शासक के तौर पर ही नहीं, क्लियोपेट्रा इसकी एक बेस्ट कंपेनियन, एक अच्छी साथी के रूप में भी थी। इनके वैवाहिक संबंध भी थे। तो इस प्रकार क्लियोपेट्रा के साथ इसने जो मिस्र में अपना प्रभाव स्थापित किया, तो जब वापस लौटा जूलियस सीजर, तो फिर से रोम में अब किसी के पास इतनी ताकत नहीं थी जो इसको चुनौती दे सके। जूलियस सीजर एक ऐसा तानाशाह शासक हुआ जिसने कई विवाह किए। इसको भी याद देख लीजिए, क्योंकि उन संबंधों से भी कहीं ना कहीं कुछ कहानी को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी। पहला विवाह इसका कार्नेलिया के साथ हुआ था, जो सत्रह वर्ष की अवस्था में 84 बीसी में हो गया था। कार्नेलिया 69 बीसी तक जीवित रही और उसके बाद उसकी मृत्यु हो गई। कार्नेलिया की मृत्यु के बाद 67 बीसीई में इसका विवाह पोम्पिया से हुआ और ये पोम्पिया जो इसका सबसे प्रबल शत्रु था, लुइस कार्नेलियस सुल्ला, उसकी पोती थी। ल्यूसियस कॉर्नेलियस सुल्ला इसकी पोती थी। 67 से लेकर के ये विवाह संबंध 61 बीसी तक चला। उसके बाद डाइवोर्स हो गया। तो सुल्ला की पुत्री से भी इसने विवाह किया, लेकिन ये तब हुआ था जब तक कि सुल्ला की मृत्यु हो चुकी थी। सुल्ला के रहते शादी नहीं हुई थी। सुल्ला जो इसका विरोधी था उसकी पोती से भी इसने विवाह किया, लेकिन ये संबंध केवल सात वर्षों तक चला। इकसठ ईस्वी में इसकी डाइवोर्स हो गई, तलाक हो गया। इसके बाद इसका विवाह 59 में, 59 बीसी में कैलपर्निया, कैलपर्निया के साथ हुआ। ओके, अपने मिस्र अभियान के दौरान क्लियोपेट्रा जो टॉलमी वंश की शासिका थी, उसके साथ भी इसके शारीरिक संबंध थे। वो इसकी एक बेस्ट फ्रेंड के रूप में रही और कहते तो यहाँ तक है कि क्लियोपेट्रा और जूलियस सीजर का एक पुत्र भी पैदा हुआ, सिजेरियन, जिसको कहा गया सिजेरियन जूलियस सीजर। लेकिन उसके बारे में कुछ इतिहासकारों में अलग-अलग तरह की धारणाएं हैं। तो इस तरह से कई महिलाओं के साथ उसके संपर्क रहे। बहरहाल जब वो वापस रोम लौटा तब कोई भी उसको चुनौती देने वाला नहीं था। मंत्रिमंडल ने उसको तानाशाह के रूप में शासन करने की जिम्मेदारी सौंप दी। सीनेट उसके सामने ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती थी कि वो विरोध करे। 46 बीसी में रोम जब वापस आ गया तो वो तानाशाह बन गया।
तो इस प्रकार से 49 बीसीई में जूलियस सीजर के विद्रोह के बाद से 44 बीसीई तक वो एक तानाशाह के रूप में रोम पर उसने शासन किया। ध्यान रहे, ये एक शासक नहीं था, रोमन साम्राज्य का शासक नहीं था, एक तानाशाह था जिसने जबरदस्ती शक्ति के बल से शासन की शक्तियां प्राप्त कर ली थी। मंत्रिमंडल कोई विरोध करने वाला नहीं था, सीनेट विरोध नहीं कर सकती थी, इसकी स्थिति इतनी मजबूत थी। इसने मंत्रिमंडल और सीनेट को दबाव में ला करके अपने पद को हमेशा के लिए शासक के रूप में मान्यता देने के लिए सीनेट की एक बैठक बुलाई। इसके दो मित्र, पॉम्पियाई तो मारा जा चुका था, एक मित्र भी बचा हुआ था क्रेसियस, और दूसरा मित्र था ब्रूट्स। इन दोनों मित्रों के साथ ये सीनेट की बैठक में भाग लेने 15 मार्च 44 बीसी को पहुंचा। सीनेट के प्रस्ताव द्वारा इसको हमेशा के लिए तानाशाह का पद दिया जाना था। जब ये ब्रूट्स और कैसियस के साथ सीनेट में पहुंचा तो सीनेट के बहुत से सदस्यों ने, 50-60 सदस्यों ने इसको चारों ओर से घेर लिया और उन सदस्यों ने ही इसको छुरा घोंप करके मार दिया। सीनेट के अंदर इसको कत्ल कर दिया गया। 23 बार इसे छुरे घोंपे गए। इसने अपने बचने का बहुतेरा प्रयास किया, लेकिन जब इसने देखा कि उसका जो दोस्त ब्रूट्स है वो स्वयं खंजर लेकर के अपने हाथ से इसे छुरा घोंप रहा है, तो इसने यही कहा कि ब्रूट्स तुम भी, और इसके बाद निढाल हो गया, छुरा घोंप करके इसकी हत्या कर दी गई 44 बीसी में, और इस प्रकार जूलियस सीजर का अंत हो गया। जूलियस सीजर का कोई अपना व्यक्तिगत पुत्र नहीं था, इसने अपना उत्तराधिकारी अपने भतीजे ऑक्टेवियन को निश्चित कर रखा था। ऑक्टेवियन इसके मृत्यु के बाद रोम में गृहयुद्ध और उसके बाद जब शांति हुई तो वो रोम का शासक बना और रोम का पहला शासक ऑक्टेवियन, जिसने कि ऑगस्टस की उपाधि धारण की और इस प्रकार उसने प्रिंसिपेट व्यवस्था की चालू की। प्रिंसिपेट व्यवस्था का अर्थ होता है प्रधान नागरिक। उसने 27 बीसीई में ऑगस्टस की उपाधि धारण करके ऑक्टेवियन ने शासन करना प्रारंभ किया। सीनेट की प्रभुसत्ता को बनाए रखने के लिए उसने अपने आप को तानाशाह नहीं घोषित किया, उसने अपने आप को प्रधान नागरिक घोषित किया कि मतलब सीनेट मुख्य है, सीनेट के अनुसार वो शासन चलाएगा, वो केवल प्रधान नागरिक है और इस व्यवस्था को प्रिंसिपेट व्यवस्था कहते हैं। तो एक प्रकार से रोम में गणतंत्र समाप्त और राजतंत्र की शुरुआत कब हुई? 27 बीसी में, ऑगस्टस के शासनकाल के साथ। तो इस प्रकार जूलियस सीजर का अंत हुआ और जूलियस सीजर के बाद रोम में राजतंत्र की शुरुआत हुई। मित्रों, जूलियस सीजर का अभी तक हमने देखा कि वो एक महान सेनापति था। महान सेनापति से तानाशाह बनने की उसकी कहानी देखी। उसके अंदर कई प्रशासनिक अच्छे गुण थे। अगर हम उसकी उपलब्धियों की बात करें तो वो एक ऐसा शासक सिद्ध हुआ जिसने बड़े अच्छे प्रशासनिक परिवर्तन किए, भूमि सुधार संबंधी कानून बनाए, उसने जूलियन कैलेंडर का निर्माण किया जिसमें तीन सौ पैंसठ दिन होते थे और लीप ईयर होता था। इसके अतिरिक्त उसने कई आलीशान इमारतों, मंदिरों इसका निर्माण कराया। उसने अपने पद को दैवीय बना दिया, राजा के पद को दैवीय बना दिया। जूलियस सीजर की मूर्तियां मंदिरों में रखी गई। उसने उत्तराधिकार की व्यवस्था लागू की कि अगर राजा का स्वयं का पुत्र नहीं है तो दत्तक पुत्र को भी उत्तराधिकार दिया जाए। ऑक्टेवियन जो इसका उत्तराधिकारी बना वो स्वयं इसका दत्तक पुत्र था। उसने रोमन साम्राज्य के जो सुदूरवर्ती क्षेत्र थे वहां के लोगों को नागरिकता प्रदान की, अपने साथ के लोगों को प्रशासन में अच्छे और महत्वपूर्ण पद उसने दिए। इन सब गुणों के साथ साथ वो एक बहुत अच्छा लेखक, एक अच्छा कवि भी था। लैटिन भाषा में उसने बड़ी अच्छी अच्छी गद्य की रचनाएं की, कविताएं लिखी। तो इस प्रकार वो एक अच्छा साहित्यकार, एक अच्छा प्रशासक, एक अच्छा सुधारक ये भी था। तो ये थी पूरी कहानी जूलियस सीजर की और जूलियस सीजर के बाद रोम में राजतंत्र की शुरुआत की। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे, चैनल को लाइक था सब्सक्राइब भी करते रहेंगे। थैंक्स।